दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम वृत्त से संबंधित कंसेप्ट पर चर्चा करने वाले हैं। जैसा कि आप सबको पता ही होगा कि वृत्त में बहुत सारे कंसेप्ट होते हैं, बहुत सारे थ्योरम्स हैं जिसे आपको जानना होगा, है कि नहीं? और बात भी सही है, जब तक आप पूरा कंसेप्ट को, सारे थ्योरम को सही ढंग से समझेंगे नहीं, तब तक क्वेश्चन बनेगा नहीं, हिलेगा तक भी नहीं। इसीलिए आप पूरा कंसेप्ट को, थ्योरम को सही ढंग से जान लीजिए, तब फिर क्वेश्चन में भिड़िए, तो फिर बनाने में जो मजा आएगा ना, वो वैसे नहीं आता है। क्लियर? तो इसीलिए हम इस वीडियो में पूरा वृत्त से संबंधित जितने भी कंसेप्ट होते हैं, चाहे वह जीवा से संबंधित हो, चाहे वह एंगल से संबंधित हो, चाहे जो कुछ से भी संबंधित हो, सारा कंसेप्ट पर हम जिक्र किए हैं। एक आध दो कंसेप्ट इधर उधर छूट सकता है, लेकिन लगभग में सारा कंप्लीट हो गया है। तो इसीलिए आप इस वीडियो में अंत तक बने रहिए और सारा चीज को सही ढंग से समझिए, और संभव हो सके तो कॉपी पेन में निकाल लीजिए और सारी चीजों को नोट करते चलिए कि जो भी मैं बता रहा हूं यहां पर, क्योंकि जो भी यहां पर मैं बता रहा हूं सारे चीज आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं और नोट करने योग्य हैं। क्लियर? चलिए अब ज्यादा बातें नहीं करता हूं, चलता हूं सीधे टॉपिक पर। देखिए, इसके पहले हम वृत्त क्या है, जीवा क्या है, केंद्र क्या होता है, व्यास क्या होता है, सब कुछ हम बता चुके हैं। क्षेत्रफल निकालने के लिए, परिधि निकालने के लिए, ये सब का वीडियो हम बना करके डाल दिए हैं और आप देखे होंगे, मुझे उम्मीद है, है कि नहीं। अब आते हैं हम थोड़ा geometry के ऊपर। वो सब हम पहले जो पढ़ रहे थे वो टू डी था, मेंसुरेशन का टू डी, ठीक है। और अभी जो हम आज कंसेप्ट आपको बताएंगे वो बेसिकली किससे रिलेटेड होगा, geometry से। क्लियर? तो देखिए, geometry और टू डी जो है सो मेंसुरेशन का, ये दोनों जो चैप्टर है ना वो गुथा हुआ है। अगर आप दोनों चैप्टर को सही ढंग से आप एक ही साथ अगर पढ़ेंगे तो फिर बहुत ही मजा आता है, और अगर अलग अलग पढ़ेंगे टू डी को एक बार, geometry को एक बार, तो होता क्या है ना कि जिसमें geometry आप पढ़ रहे हैं <laughs> उस समय इसका प्रयोग होगा, जिसमें टू डी पढ़ रहे हैं उस समय इसका प्रयोग होगा, है ना, तो फिर दिक्कत हो जाती है। इसीलिए साथ में लेके चलिए, पूरा मतलब सब समझ में आ जाएगा, ठीक है। इसीलिए पहले आपको टू डी मैंने आपको बता दिया, क्षेत्रफल वगैरह कैसे निकाला जाता है, परिमाप कैसे निकाला जाता है, ये सब हम बता दिए। क्लियर? अब आते हैं थोड़ा geometry के ऊपर, क्योंकि geometry को अगर सही ढंग से आप जानेंगे तो फिर टू डी में वो चीज अधिकतर काम देता है। चलिए अब यहां पर सबसे पहले देखिए, ये क्या है, वृत्त है। वृत्त में ये क्या है, केंद्र है। देखिए वृत्त अगर है तो यहाँ पर बहुत सारे क्या है, बिंदु हैं, बहुत सारे बिंदुओं का समूह है जो किसी खास बिंदु से समान दूरी पर क्या है, स्थित हैं, ये सबको पता है। चलिए अब यहाँ पर अब रेडियस किसे कहते हैं, जैसे केंद्र और यहाँ पर ऐसे मिला देंगे तो ये वाला क्या हो जाएगा, मतलब कि रेडियस हो जाएगा, त्रिज्या हो जाएगा, जिसको हम लोग आर से दर्शाते हैं, यानी रेडियस। क्लियर? चलिए हम एक पॉइंट इस वृत्त पर लिए जिसका नाम है ए, और दूसरा पॉइंट लिए इधर जिसका नाम है बी। अब ये दोनों पॉइंट को क्या कीजिए, आप मिला दीजिए। क्या कीजिए, ऐसे करके मिला दीजिए। मिला दिए तो ये वाला जो रेखाखंड है, ये वाला जो आप रेखाखंड देख रहे हैं, इसको हम लोग कहते हैं जीवा।
क्या कहते हैं? जीवा। अब यहां पर आपको समझने योग्य बात यह है, जैसे जैसे हम केंद्र से, ये क्या है? केंद्र है। चलिए इस रेडियस को मिटा देते हैं, ये तो सबको पता है कि नहीं, ये सब नहीं भी जानेंगे तो चलेगा। क्लियर? देखिए ये जो जीवा आप देख रहे हैं, जो कोट देख रहे हैं, वो धीरे धीरे छोटा होते चलेगा जैसे जैसे हम इस केंद्र से दूर जाते जाएंगे। जैसे कि यहां पर ए बी है, एक दूसरा जीवा हम खींचते हैं यहीं पर, यहां पर एक पॉइंट लेते हैं सी और यहां पर पॉइंट लेते हैं डी। अब ये दोनों को मिलाते हैं तो ये भी जीवा ही है, ये भी एक रेखाखंड ही है, है कि नहीं? ये भी जीवा ही कहलाएगा। तो बताइए कौन छोटा है? ये सी डी छोटा है। सी डी क्या है? सी डी जो है वो छोटा है किससे? ए बी से। ऐसा क्यों? क्योंकि जो सी डी है ना वो केंद्र से क्या है? दूर है, इसके कंपैरिजन में, इसके कंपैरिजन में दूर है। आप कहेंगे कि ये बच्चों वाली सीख हमें क्यों सिखा रहे हैं? देखिए हम आपको geometry से संबंधित जितने भी कंसेप्ट होते हैं वो बताने के लिए जा रहा हूं, तो ये सारी चीजें आपको जानना होगा। देखिए सबका दिमाग एक जैसा नहीं होता है, ये छोटा छोटा चीज है, मुझे पता है। अगर आपको ज्यादा इजी लग रहा है तो वीडियो को फॉरवर्ड करके भी देख सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है, क्योंकि बाद में आपको बहुत सारे कॉम्प्लिकेटेड कॉम्प्लिकेटेड चीज बताई जाएगी जो शायद आपको याद भी नहीं रहेगा, ये भी मैं बता दे रहा हूँ, ठीक है। तो इसलिए हम ग्राउंड लेवल से चलते हैं ताकि कमजोर से कमजोर बच्चा भी समझ जाए, मेरा यही टारगेट है। चलिए अब यहाँ पर क्या है, जैसे जैसे हम दूर जाएंगे वैसे वैसे जीवा जो है छोटा होता जाएगा, और जैसे जैसे हम केंद्र के नजदीक जाएंगे, ये क्या है? केंद्र है, केंद्र से केंद्र की ओर अगर हम जाते हैं तो फिर जीवा धीरे धीरे बड़ा होते जाता है। इसी तरह करते करते हम जाते जाएंगे जाते जाएंगे तो एक बार ऐसा आएगा कि एक जीवा जो है वो केंद्र से होकर के गुजरेगा। देखिए केंद्र से होकर गुजरा, और जो जीवा केंद्र से होकर गुजरता है उसी को हम लोग बोलते हैं क्या चीज? व्यास, अर्थात डायमीटर। क्लियर? और यहां पर जो मैं आपको कंसेप्ट बता रहा हूं वो बेसिकली जीवा के विषय में बता रहा हूं, जीवा अर्थात कॉर्ड। क्लियर? जीवा, और साथ में आर्क के विषय में भी बताएंगे, आर्क। चलिए यहां पर लिख देते हैं थोड़ा सा, और एंड आर्क जिसको क्या कहते हैं? चाप। ठीक है, इसके विषय में भी थोड़ा सा आप जान लीजिए। जैसे कि यहां पर देखिए ए बी क्या है? जीवा है, ए और बी ये क्या है? जीवा है। अगर ए बी जीवा के समक्ष जो यहां पर जो संगत ये जो आप देख रहे हैं ये वाला चाप, इसी को तो चाप कहते हैं, इसी को तो आर्क कहते हैं, ठीक है। ये वाला भाग, ये वाला लंबाई को क्या कहते हैं? चाप कहते हैं। जैसे कि ये जीवा है, ठीक है, यहां से लेकर के यहां तक ये क्या है, मतलब ये क्या है? जीवा है, मतलब व्यास है, ठीक है। तो ये वाला जो पूरा भाग आप देख रहे हैं ये क्या कहलाता है? चाप कहलाता है, आर्क कहलाता है। क्लियर? तो ये सब छोटा मोटा चीज है। तो एक होता है दीर्घ चाप और एक होता है लघु चाप। जैसे कि मान के चलिए अब ए बी के अगर समक्ष हम बात करें तो ये वाला हो जाएगा लघु चाप और इधर वाला क्या हो जाएगा? दीर्घ चाप, ठीक है, यानी कि मेजर आर्क और ये वाला माइनर आर्क। चलिए ये सब छोटी मोटी चीजें हैं। अब यहां पर अब देखिए, अब मोटा मोटा चीज आएगा। क्लियर? क्या है यहां पर एक जीवा लेते हैं, एक जीवा ऐसे करके लिए ए बी, क्लियर। हम केंद्र से क्या करेंगे, केंद्र से इस ए बी जीवा पर परपेंडिकुलर डालते हैं, मतलब कि ऐसे करके एक रेखाखंड खींचते हैं जो यहां पर एम बिंदु पर टच करती है, ये रेखाखंड, ठीक है, ये रेखा। अब यहां पर अगर परपेंडिकुलर लाए हैं तो यहां पर देखिए 90 डिग्री का एंगल बनेगा। तो ऐसा स्थिति में होता क्या है कि ये जो ए बी रेखाखंड है, ए बी जो जीवा है, वो दो बराबर भागों में बट जाता है। मतलब अगर सेंटर से हम अगर रेखा खींचे परपेंडिकुलर किस पर, ए बी पर, तो ये जो दोनों चीज है वो आपस में बराबर हो जाते हैं, ठीक है। मतलब जीवा दो आपस, मतलब कि दो बराबर भागों में बढ़ जाता है, बस यही बात है। या फिर अगर दूसरा तरीका से देखें, यदि हम एक ऐसी रेखा खींचे जो ए बी को दो बराबर भागों में बांट दे, तो वो जो रेखाखंड होती है, रेखाखंड होता है, वो 90 डिग्री पर सबस्टेंडेड होता है, झुका हुआ होता है 90 डिग्री पर। इस तरह से भी आप उल्टा भी चल सकते हैं, कोई दिक्कत यहां तक समझने में। चलिए अब हम आगे की बातें करते हैं, आगे की बातें करते हैं। देखिए एक जीवा हम यहां लिए, एक जीवा ए बी हम लिए, ए बी, और दूसरा जीवा जो है हम इधर ले लिए यहां पर, और ये इधर ले लिए सी डी, ठीक है। इसको भी ऐसे करके मिला देते हैं। देखिए केंद्र से हम क्या करेंगे, इस बिंदु को और इस बिंदु को मिला देंगे, ठीक है। अब यहां पर सपोज ये करना है कि ये जीवा जो देख रहे हैं, ये सी डी और ए बी दोनों जीवा आपस में बराबर है, हालांकि देखने में लग रहा है, हाँ लग तो रहा है, दोनों क्या है, बराबर हैं। तो ऐसे स्थिति में क्या होगा, केंद्र पर वो समान कोण अंतरित करेंगे। मतलब अगर यहां पर थीटा एंगल बन रहा है तो यहां पर भी थीटा एंगल बनेगा। सपोज कीजिए केंद्र का हम नाम दे देते हैं ओ, तो यहां पर होगा क्या चीज, ए ओ बी, कोण ए ओ बी बराबर हो जाएगा कोण सी ओ डी के, सी ओ डी के। क्लियर, बात समझ में आ रही है? तो यहां पर आप देखिए, अगर सेम यहां पर जीवा रहेगा, सेम कोड रहेगा, आप किधरों ले लीजिए, किधरों से भी, ठीक है, अगर वो बराबर हैं तो मतलब केंद्र पर समान कोण अंतरित करेंगे, ये 100% गारंटी है। क्लियर, यहां तक बात समझ में आई, यहां तक समझ में आई? या फिर आप उल्टा भी कर सकते हैं, अगर दो जीवाएं केंद्र पर समान कोण अंतरित कर रहे हैं, जैसे कि यहां पर थीटा एंगल बन रहा है, सपोज कीजिए कि यहां पर 30 डिग्री का एंगल बन रहा है, कितना, 30 डिग्री का, और यहां पर भी 30 डिग्री का, तो आप समझ जाइएगा कि ये दो जो दोनों जीवाएं हैं वो दोनों जीवाएं बराबर हैं। क्लियर। अब इसके आगे थोड़ा सा जाइए, अगर किसी एक वृत्त में दो जीवाएं बराबर है तो इसका मतलब ये हुआ कि वो केंद्र से समान दूरी पर स्थित है।
मतलब कि जैसे कि यहां पर देखिए, यहीं पर मैं बता देता हूं, ठीक है, एक जीवा इधर है, एक जीवा इधर है, क्या चीज, सी डी। अगर यहां पर ए बी बराबर में क्या है, सी डी है, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, अब यहां पर क्या कीजिए, परपेंडिकुलर खींचिए, तो यहां पर क्या होगा, और यहां का नाम दे दीजिए ओ और इसको नाम दे दीजिए एन, ठीक है, तो ओ एन बराबर क्या हो जाएगा, तो हो जाएगा ओ एन बराबर में ओ एम। क्लियर? मतलब अगर दोनों जीवाएं अगर बराबर होंगी, ये वाला जीवा और ये वाला जीवा अगर बराबर है, ठीक है, तो वो केंद्र से समान दूरी पर स्थित रहेंगे, मतलब ये वाला चीज जो है इसके बराबर हो जाएगा। तो अगर इतना समझ में आ गया तो बहुत अच्छी बात, अगर नहीं आया तो वीडियो को दोबारा देखिए, सब समझ में आ जाएगा। क्लियर? बस हमारी है। देखिए अब ऐसा नहीं सोचिएगा कि भाई इधर जो जीवा ले रहे हैं ऑपोजिट, मतलब इधर भी हो सकता है ऐसे करके, केवल वो जीवा जो है बराबर होना चाहिए, बस केंद्र पर समान कोण अंतरित करेंगे, सबस्टेंट करेंगे, ये इस चीज आपको समझना है। अब आगे चलते हैं, यहाँ पर भी तीन वृत्त बनाया गया है। हम वृत्त को पहले से इसलिए बना करके रखे हैं क्योंकि जिसमें बनाते हैं आपको समझाते हैं उसमें टेढ़ा मेढ़ा बन जाता है, इसलिए पहले से बना करके रखे हैं अपने से। हालांकि यहाँ पर भी टेढ़ा मेढ़ा दिख ही रहा है, लेकिन क्या कीजिएगा, थोड़ा मोड़ा चलता है। अब यहाँ पर देखिए, अब हम लोग बात करेंगे स्पर्श रेखा से संबंधित, ठीक है। क्या चीज, दूसरा नंबर यहाँ पर देते हैं और लिखते हैं स्पर्श रेखा, ठीक है। अब स्पर्श रेखा क्या है भाई, देखिए वृत्त से दो तरह की रेखा पास हो सकती है। पहली रेखा एकदम इस तरह से पास हो सकती है, पहला कंडीशन ये हो सकता है कि इस तरह से रेखा पास हो जाए, जिसको हम लोग कहते हैं छेदक रेखा। क्या कहते हैं, छेदक रेखा, यानी जिसको इंग्लिश में कहा जाता है सेकेंट। क्लियर? और एक रेखा जो है ये केवल छूते हुए पार होगी, एकदम टच करते हुए, एक बिंदु में टच करेगी, ठीक है। देखिए जो वृत्त होता है वो बहुत सारे बिंदुओं का एक तरह का, मतलब यहाँ पर देखिए ऐसे ऐसे बहुत सारे बिंदु हैं, तो एक बिंदु को टच करते हुए हो सकता है कि कभी कोई रेखा पार हो जाए, इसी को हम लोग कहते हैं स्पर्श रेखा यानी टेंजेंट। इंग्लिश में कहा जाता है इसी चीज को टेंजेंट, अर्थात स्पर्श रेखा। क्लियर? समझ में आ रही है बात कि नहीं आ रही है भाई? ठीक है, एकदम एक ही बिंदु में टच करना चाहिए उस रेखा को, तभी वो स्पर्श रेखा कहलाएगी, अदरवाइज नहीं। दो बिंदु में नहीं, अगर दो बिंदु में टच करेगी तो विच्छेदक रेखा हो जाएगा, सिंपल सी बात है। और जो स्पर्श रेखा होता है एक ही बिंदु को टच करेगा, एकदम पॉसिबल है इस चीज का, ठीक है। क्योंकि देखिए वृत्त में होता है क्या, देखिए बहुत सारे बिंदु ऐसे करके बहुत सारे क्या है बिंदु हैं, अगर हम ऐसे करके खींचेंगे तो एक बिंदु क्या है, एक बिंदु जो है थोड़ा सा निकला हुआ जो रहेगा उसी से टच करते हुए निकल जाएगा, वही वाला तो है स्पर्श रेखा, टेंजेंट। क्लियर? चलिए अब यहां पर दूसरा कंसेप्ट, यहां पर अब आते हैं दूसरा कंसेप्ट में। देखिए अगर हम बाहर से किसी एक पॉइंट से, यहां पर वृत्त थोड़ा सा बड़ा लग रहा है, इसको हम थोड़ा सा छोटा करते हैं ताकि आपको चीज जो है समझ में आ जाए। थोड़ा सा इसको हम छोटा कर दिए, ये वृत्त है, ठीक है।
इधर हम बाहर में कोई पॉइंट लेते हैं P, कोई पॉइंट है यहां पर P। अब इस पॉइंट से अगर हम इसमें स्पर्श रेखा खींचना चाहें, टेंजेंट खींचना चाहें, तो मैक्सिमम दो ही टेंजेंट खींच सकते हैं, उससे ज्यादा नहीं। एक इधर ऐसे करके और दूसरा जो है इधर, ठीक है, दो ही टेंजेंट खींचे जा सकते हैं। ये चीज आपको ध्यान में रखना है। एक इस पॉइंट पर टच करेगा और एक इस पॉइंट पर। क्लियर? इसको मान लीजिए ए और इसको मान लीजिए बी। मतलब किसी भी एक बाहरी पॉइंट से, बिंदु से हम वृत्त पर दो ही टेंजेंट खींच सकते हैं। यहां तक बात समझ में आई? हाँ, अब आगे देखिए, अब आगे देखिए और भी चीजें यहां पर आपको समझानी है, लेकिन इसके पहले आगे देख लीजिए कि क्या मैं बता रहा हूं आपको। देखिए ये टेंजेंट है, सपोज कीजिए क्या है, टेंजेंट है, जो एक बिंदु को टच करते हुए एकदम भाग गया। क्लियर? एकदम इसको छेद नहीं किया, अगर छेद करता तो छेदक रेखा हो जाता, सेकेंड हो जाता, लेकिन ये भी टेंजेंट है। अब टेंजेंट पर अगर हम केंद्र से कोई रेखा ऐसे करके खींचते हैं, केंद्र से अगर ऐसे कोई रेखा खींचते हैं सीधे टेंजेंट जो बिंदु है, ठीक है, स्पर्श बिंदु, जो यहां पर बिंदु है ना, वो कहलाएगी क्या चीज, स्पर्श बिंदु। ये भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है, स्पर्श बिंदु। तो अगर हम सेंटर से कोई रेखाखंड अगर स्पर्श बिंदु पर खींचते हैं तो वो जो रेखाखंड है वो इस टेंजेंट पर 90 डिग्री पर सबस्टेंड होगा, अंतरित होगा। बस भाई, कितना डिग्री पर, 90 डिग्री पर, ये आपको समझना है। क्लियर? कोई भी टेंजेंट, अब इधर भी किधर ले लीजिए, अब इधर कोई टेंजेंट है, इधर अगर कोई टेंजेंट ऐसे करके टच करते हुए गया है, तो अगर यहां से भी अगर हम खींचते हैं स्पर्श बिंदु तक ले जाते हैं तो यहां पर भी 90 डिग्री का एंगल बनेगा, कहीं पर भी। क्लियर? तो ये टेंजेंट का बहुत ही बड़ा थ्योरम है, इसको ध्यान में आपको रखना पड़ेगा। अब यहां से आप आ जाइए इसमें, ठीक है, इस कंसेप्ट को यहां पर लगाते हैं। अब यहां पर लगाने से क्या होगा, देखिए अगर यहां पर केंद्र है ओ, केंद्र क्या है ओ, अब ओ से क्या किए, ए को मिला दिए, या फिर ए को ओ से ऐसे करके मिला दिए, और ओ को हम किससे मिला दिए, बी से मिला दिए। क्लियर? तो यहां भी 90 डिग्री का एंगल बना, यहां पर भी 90 डिग्री का एंगल बना, ठीक है। अब इसका रेडियस सपोज कीजिए आर है, तो यहां पर भी रेडियस आर होगा, क्योंकि भाई ये कुल मिलाकर के रेडियस ही तो है, त्रिज्या तो ही है, है कि नहीं। और साथ में क्या कीजिए, इसको जो है मिला दीजिए ऐसे करके, ऐसे करके जो है केंद्र से मिला दीजिए। अब यहां पर आप क्या देखते हैं, यहां पर 90 डिग्री का एंगल बन रहा है, ये वाला रेडियस तो आर है ही, ये वाला भी रेडियस आर ही है, है कि नहीं? और ये वाला जो स्पर्श रेखा है दोनों ये भी आपस में बराबर होते हैं। जिस बिंदु से हम खींच रहे हैं ना दो स्पर्श रेखा मैक्सिमम, वो दोनों स्पर्श रेखा मतलब कि पीए बराबर में, पीए बराबर में यहां पर क्या होगा, पीबी होगा। ये भी आपको ध्यान में रखना है। क्लियर? और कोण यहां पर, यहां पर लिख देते हैं, वहां पर ए है और मान के चलिए कि ये एम है, ठीक है, और ये ए क्या है, एम मान लिए ना, तो इसको ए और बी मान लेते हैं। तो यहाँ पर कोण जो है ओ एम बी जो है वो कितना होगा, 90 डिग्री का होगा, ताकि आप नोट कर लीजिएगा, ठीक है। तो यहां पर भी क्या होगा, कोण पी नहीं, हाँ पी ए ओ, कोण पी ए ओ बराबर में कितना हो जाएगा, कोण ओ बी पी या फिर P B O, P B O. Clear? ये जो बीच वाला होता है ना वहीं पर एंगल बन रहा होता है, ऐसे पी ए ओ, पी से जाएंगे ए की ओर, पी ए से जाएंगे ओ की ओर, तो पी ए ओ में बीच में कौन आया, ये वाला एंगल आया, तो इस एंगल का चर्चा हो रहा है। तो ये वाला जो एंगल है इसके बराबर हो जाएगा, ठीक है। फिर देखिए इस त्रिभुज में यहां पर दो त्रिभुज बने हैं, एक त्रिभुज है ए पी ओ और दूसरा त्रिभुज है पी बी ओ। दोनों त्रिभुज जो है सर्वांगसम है, यहाँ पर सर्वांगसम होंगे क्योंकि ये वाला भुजा जो है इसके बराबर है, ये वाला भुजा इसके बराबर है, साथ में ये वाला एंगल भी बराबर है, ठीक है। तो ये वाला भी एंगल जो है दोनों के बराबर हो जाएंगे, ये वाला भी एंगल बराबर हो जाएगा। बात समझ में आई? तो इस तरह से होता क्या है कि चीजें जो हैं आपको समझ में आने लगती है और जिसमें क्वेश्चन पूछा जाएगा उसमें दे दनादन एकदम छक्का छुड़ाने जैसा बनेगा, ठीक है। तो ये हुआ स्पर्श रेखा यानी टेंजेंट से संबंधित कंसेप्ट। किससे संबंधित? टेंजेंट। भूल नहीं जाइएगा, भूलना बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। यहां तक समझ में आई बात? बाहर से हम दो ही मैक्सिमम टेंजेंट खींच सकते हैं, ड्रॉ कर सकते हैं। क्लियर? कोई दिक्कत? सबसे बड़ा कंसेप्ट क्या है कि भाई अगर हम केंद्र से अगर टेंजेंट यानी स्पर्श बिंदु पर कोई रेखाखंड खींचते हैं तो वो जो है 90 डिग्री का एंगल उस रेखा पर बनता, बनाता है। चलिए अब आगे चलते हैं, इतना एकदम नोट कर लीजिए। कई लोग कहते हैं कि थोड़ा बोर्ड से हट जाइएगा ताकि हम स्क्रीनशॉट ले पाएं, तो चलिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए एकदम दे दनादन। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं थर्ड नंबर में। अब यहां पर हम चर्चा करेंगे एंगल के ऊपर। थर्ड नंबर में किसके ऊपर? एंगल, मतलब कि कोण। देखिए हम एक लेते हैं minor arc. Minor arc suppose कीजिए यहां पर पॉइंट है ए और यहां पर है पॉइंट बी, तो ए बी इधर, इधर वाला जो आप देख रहे हैं माइनर आर्क हुआ और ये वाला क्या हुआ, मेजर आर्क, मतलब कि लघु, लघु चाप और ये दीर्घ चाप। अब क्या कीजिए, माइनर आर्क से आप इधर क्या कीजिए, एंगल बनाइए, ऐसे करके, ठीक है, बहुत सारे एंगल बन सकते हैं, बहुत सारे पॉसिबिलिटीज हो सकते हैं, ठीक है, ऐसे करके बहुत सारे ऐसे पॉसिबिलिटीज हो सकते हैं। तो यहां पर एक चीज आप नोट कर लीजिएगा कि किसी भी आर्क द्वारा, या फिर अगर इसको आप मिला देंगे तो ये जीवा बन जाएगा, सिंपल सी बात है, है कि नहीं? ये क्या बन जाएगा, जीवा बन जाएगा। तो किसी भी जीवा या फिर आर्क के द्वारा एक तरफ, एक तरफ मतलब इस तरफ की बात कर रहे हैं, और इस तरफ भी वही कंडीशन लागू होगा, लेकिन हम इस तरफ की बात कर रहे हैं, ठीक है। सेम सेगमेंट में ये क्या हुआ, वृत्तखंड हुआ, ये, ये हुआ दीर्घ वृत्तखंड और ये वाला क्या हुआ, लघु वृत्तखंड। जीवा जो है वृत्त को खंडित करता है, है कि नहीं? तो जो बड़ा वाला खंड है वो कहलाता है दीर्घ वृत्तखंड, और जो छोटा वाला है सो कहलाता है लघु वृत्तखंड। तो यहां पर अगर सेम सेगमेंट में, सेम वृत्तखंड में अगर कोण बन रहे हैं तो सारे कोण जो होंगे बराबर होंगे। अगर यहां पर थीटा एंगल बन रहा है तो यहां पर भी थीटा एंगल बनेगा, यहां पर भी थीटा एंगल बनेगा। आप किधरों बनाइए हर जगह थीटा एंगल बनेगा, ये चीज आपको नोट करना है। जैसे अगर यहां पर 60 डिग्री का एंगल बनेगा तो यहां पर भी 60 डिग्री का, यहां भी 60 डिग्री का, ठीक है। यहां पर वृत्त है, ठीक है, जीवा है, यहाँ केंद्र है, ठीक है। अब यहाँ कीजिए, क्या कीजिए, इस जीवा को ऐसे करके इधर मिलाइए, फिर ऐसे करके ऐसे ले जाइए, तो जो भी एंगल बनेगा ना सब एंगल बराबर होगा। बस यही बात तो बता रहा हूं यहाँ पर। अब यहाँ पर एक थोड़ा सा इसके आगे चलते हैं, इससे आगे चलते हैं, ये बहुत बड़ी बात है। हम लेते हैं माइनर आर्क। क्या लेंगे, माइनर आर्क ए बी, ये माइनर आर्क हुआ, ठीक है, लघु चाप ए बी। अब क्या करेंगे, ऐसे करके हम केंद्र मान के चलिए यहाँ पर ओ है और ऐसे करके इसको ऐसे मिला दिए और इसको जो है सो ऐसे मिला दिए, ठीक है, इसको जो है ऐसे मिला दिए, क्लियर। और फिर इधर हम कोई पॉइंट लेते हैं, सपोज कीजिए ये पॉइंट जो है हम यहाँ ले लिए, ठीक है, पी पॉइंट। अब इस पी को क्या कीजिए, इस ए से मिलाइए, इस पी को क्या कीजिए, ए से मिलाइए, और फिर इसको जो है ये इससे मिलाइए, मिला दिए। अब मिलाने पर क्या होगा कि यहां पर जितना एंगल बनेगा, अगर यहां पर थीटा एंगल बन रहा है तो यहां पर टू थीटा एंगल बनेगा, ठीक है, दोगुना, ठीक है। और इसको आप जीवा के रूप में भी आप सपोज कर सकते हैं। एक ही जीवा के द्वारा केंद्र पर जो कोण बनता है वो दुगुना होता है उसी आर्क से उसके पीछे बने हुए कोण के, है कि नहीं। इसके पीछे बना हुआ कोण है, अब इस कोण का क्या होगा, दुगुना होगा। अगर यहां पर 30 डिग्री बनेगा, ठीक है, अब जैसे मान के चलिए ऐसे इधर हो जा सकता है, आप किधरों ले सकते हैं। मान के चलिए यहां पर 30 डिग्री का एंगल बना, अब अगर यहां 30 डिग्री का बनेगा तो यहां पर केंद्र में अगर ऐसे करके मिला रहे हैं तो यहां पर 60 डिग्री ही होगा, मतलब डबल होता है। बात ये आपको समझना है, क्लियर। क्या होता है, डबल होता है।
चलिए ये सबको यहाँ पर मिटा देते हैं। तो ये हुआ माइनर आर्क का कहानी, मतलब कि ये वाला, ठीक है, यानी छोटी जीवा की कहानी। अगर इसी को थोड़ा सा एडवांस में लेके जाएं, ठीक है, अगर हम ये वाला कोण को सपोज करें, ठीक है, जैसे कि मैं आपको समझाने का प्रयास करता हूं, जैसे कि यहां पर एक आर्क लेते हैं, ए बी ही को लेते हैं, ए और इधर लेते हैं बी, ये माइनर आर्क है और ये मेजर आर्क है, ये माइनर आर्क और ये माइनर आर्क और ये वाला मेजर आर्क। अब यहां पर क्या कर रहे थे, जो भी मेरा ये जो जीवा था या फिर जो माइनर आर्क था वो मेजर आर्क में जाकर के हम एंगल बना रहे थे। अब क्या करेंगे, मेजर आर्क से, जैसे अगर हम इसको पहले यहां से यहां मिला देते हैं, यहां से यहां ऐसे करके ऐसे मिला देते हैं, ठीक है, और साथ में अगर इसको आप मिला दीजिएगा ऐसे तो ये हो जाएगा जीवा, ये क्या हो जाएगा, जीवा हो जाएगा। अब यहां पर आप एक चीज नोट कर लीजिएगा कि जो भी यहां पर, जो भी यहां पर इससे एंगल बनेगा ना, कहीं पर आप एक पॉइंट में एंगल बनाइए ऐसे करके, अगर यहां पर थीटा एंगल बन रहा है तो ये हंड्रेड परसेंट है कि ये वाला टू थीटा एंगल बनेगा। क्लियर? तो इस तरह से भी बस इसी के अपोजिट है ये चीज, ठीक है। हम ये छोटा वाला कोण ले रहे थे, छोटा वाला कोण के सापेक्ष हम बना रहे थे, अब हम बड़ा वाला कोण के सापेक्ष इस चीज को दर्शा रहे हैं। क्लियर? ये वाला अगर थीटा होगा तो ये वाला क्या हो जाएगा, टू थीटा होगा। बात समझ आई? और ये हर मतलब कि जैसे कि आप कहीं भी ले लीजिए, मान के चलिए ये वाला क्या है, ये वाला क्या है, वो माइनर आर्क हुआ, ये मेजर आर्क हुआ। अब इससे क्या कीजिए, इसको सेंटर से मिलाइए तो यहाँ पर कुछ एंगल बनेगा या नहीं बनेगा। अब इसको ऐसे करके ऐसे मिला दीजिए, ठीक है। अब अगर इसको ऐसे करके मिलाते हैं, ऐसे करके ऐसे करके अगर आप मिला देते हैं तो ये वाला जो भी एंगल होगा, मान के चलिए सिक्सटी डिग्री, ये वाला सिक्सटी डिग्री, ठीक है, ये सिक्सटी डिग्री नहीं होगा, ज़्यादा ही होगा, ठीक है, देखने में लग रहा है भाई ऐसे झुका हुआ है, सिक्सटी डिग्री कैसे होगा, मान के चलिए कि वन थर्टी डिग्री है, वन थर्टी डिग्री, तो इसका दोगुना होगा कौन वाला, ये ये वाला, उसके दोगुना, तो कितना हो जाएगा, दो सौ साठ डिग्री हो जाएगा इधर वाला। तो ये चीज मैं आपको समझा रहा हूं। अगर नहीं समझ में आ रहा है तो शायद मेरी बातों को आप सही ढंग से नहीं कैच कर पा रहे हैं, नहीं समझ रहे हैं, और कहीं ना कहीं आपका हो सकता है कि जड़ जो है मजबूत ना हो, ये भी हो सकता है। बस में आई? तो ये हुआ कोण से संबंधित कंसेप्ट। अब इसी में एक बहुत बड़ा और भी कंसेप्ट है, सेमी Circle से संबंधित है। सेमी Circle से मतलब कि अर्धवृत्त से। जैसे यहाँ पर एक पूरा वृत्त हम बना ही देते हैं, ये वृत्त है, ठीक है। अब यहाँ पर सेंटर है और यहाँ पर व्यास खींच दिए तो क्या हो गया, ये वाला जो है ऊपर वाला भाग कहलाएगा सेमी Circle, अर्धवृत्त। अब अर्धवृत्त में अगर हम एंगल बनाते हैं कहीं पर भी, आप कहीं पर बनाइए, ठीक है, कोई भी कोनम बनाइए या फिर इधरे बनाइए, ठीक है, जहां पर भी बनाना हो, यहां पर नब्बे डिग्री का एंगल बनेगा, हर जगह नब्बे डिग्री का एंगल बनेगा। कोई दिक्कत? सेमी Circle में क्या होता है कि कोण जो है 90 डिग्री के बनते हैं, ये चीज आपको एकदम नोट कर लेना है। कई बार एग्जाम में, कंपटीशन एग्जाम में इससे रिलेटेड सवाल आते ही हैं, ठीक है, और ये सबसे भी आते हैं, ऐसा बात नहीं है कि इसी को याद कीजिएगा और ये सबको छोड़ दीजिएगा, फिर तो बम ब्लास्ट हो जाएगा भाई। तो ये सब चीज़ों को आपको ध्यान देना है, ठीक है, कि सेमी Circle में क्या होता है, जितने भी हम कोण बनाएंगे व्यास से सभी क्या होंगे, 90 डिग्री के होंगे। तो चलिए इसका भी स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए तुरंत, एकदम दे देना दन। चलिए हो गया। अब यहां पर थोड़ा सा एक और कंसेप्ट है, उसको भी आप जान लीजिए। सपोज कीजिए कोई वृत्त है, क्या है, कोई वृत्त है, ये वृत्त है, क्लियर। यहां पर केंद्र होगा, सेंटर। अब इस वृत्त के अंदर में हम एक चतुर्भुज बना देते हैं। क्या बना देते हैं, चतुर्भुज। मान के चलिए यहाँ पर पॉइंट ए है और यहाँ पर बी है, यहाँ पर सी है और यहाँ पर है डी। अब इसको ऐसे करके सबको क्या कीजिए, मिला दीजिए। ए से मिलाइए बी को, ए को मिलाइए डी से और डी को मिलाइए सी से और बी को मिलाइए सी से। ये चतुर्भुज है। चतुर्भुज कौन सा है, चतुर्भुज ए बी सी डी है। अब यहां पर होता क्या है कि ये वाला एंगल और ये वाला एंगल का सम जो है 180 डिग्री होगा। ऐसे करके दर्शाते नहीं है, नहीं तो कई लोग समझ जाएंगे कि बराबर यहां पर दर्शा दिए, ऐसा बात नहीं है। देखिए क्या बताएं हम, कोण, कोण ए, हम कोण ए डायरेक्ट लिख देते हैं, लेकिन ऐसा लिखना उचित नहीं है, लिखना चाहिए डी ए बी, है कि नहीं, लेकिन हम कोण ए लिख दिए। कोण ए प्लस में ये वाला कोण सी, ये वाला कोण और ये वाला एंगल, ठीक है। चलिए ऐसे करके सब में हम ये कर देते हैं ताकि लोगों को लगे ना। चलिए कोण ए और कोण सी को अगर हम जोड़ेंगे तो 180 डिग्री आएगा, ये बात आपको ध्यान में रखना है। और साथ में ये कोण बी और कोण डी को जोड़ेंगे तो भी 180 डिग्री आएगा। क्लियर? मतलब अपोजिट जो एंगल्स हैं उसका सम 180 डिग्री होगा। और ये भी आपको पता होगा कि चतुर्भुज की चारों भुजा का जो, चारों भुजा का बोलते हैं, चारों कोणों का योग क्या होता है, 360 डिग्री होता है, ये सबको पता होगा। यदि हम इसी को थोड़ा सा आगे बढ़ा देते हैं, ऐसे करके अगर हम इधर बढ़ा देते हैं तो क्या होगा, ये वाला जो एक्सटर्नल एंगल है, जो बाह्य कोण है, वो अंदर के जो सम्मुख कोण है उसके बराबर हो जाता है। मतलब कि यहां पर हो जाएगा, सपोज कीजिए यहां पर कोई पॉइंट है P, तो यहां पर हो जाएगा angle, angle D C P, D C P मतलब ये वाला एंगल ये बराबर हो जाता है डी ए बी के, कोण डी ए बी के। क्लियर? तो ये सब भी बातें आपको ध्यान में रखनी है।
ताकि जिस समय आप क्वेश्चन बनाएं उस समय आपको काम दे। क्लियर, समझ में आया ये सब चीज? ये सब चीज समझ में आया कि नहीं आया भाई? यहाँ पर तो क्वेश्चन को सॉल्व नहीं करने वाले हैं, पूरा कंसेप्ट हम बताए हैं। चलिए फिर से हम थोड़ा सा रिवाइज कर देते हैं। यहाँ पर व्यास क्या होता है? सबसे बड़ी जीवा होता है, जितना दूर होगा जीवा उतना छोटा होता चलेगा व्यास, ये पता है सबको, ठीक है। अगर हम किसी जीवा पर अगर हम परपेंडिकुलर खींचते हैं, मतलब कोई लंब खींचते हैं, ठीक है, तो क्या होता है, वो जीवा दो बराबर भागों में बट जाता है। या फिर अगर जीवा दो बराबर भागों में बटा हुआ है तो क्या होगा, अगर हम सेंटर से एक रेखाखंड खींचते हैं तो वो रेखाखंड जो है 90 डिग्री पर सबस्टेंड हो जाता है, अंतरित हो जाता है, है कि नहीं। फिर यहाँ पर देखिए, अगर दो जीवाएं बराबर हो तो केंद्र पर समान कोण अंतरित करेंगे। अगर यहाँ पर 50 डिग्री का कोण बन रहा है तो यहाँ पर भी 50 डिग्री का ही बनेगा। ये चीज मैं आपको समझाया। फिर सेकंड में समझाया स्पर्श रेखा के विषय में। देखिए ये है छेदक रेखा जो छेद करते हुए पार हो रहा है, दो बिंदु को टच कर रहा है वृत्त में। यहाँ पर देखिए केवल सिंगल बिंदु को टच कर रहा है, इसीलिए इसको स्पर्श बिंदु कहा गया, टेंजेंट कहा गया, ठीक है। एक बिंदु को क्या कहते हैं, स्पर्श बिंदु, और इस रेखा को कहते हैं टेंजेंट यानी स्पर्श रेखा। अब ये वाला चीज बाहर बिंदु से हम दो ही टेंजेंट मैक्सिमम खींच सकते हैं, ठीक है। वैसे से मिला दिए, यहाँ नब्बे डिग्री का एंगल बना इस कंसेप्ट के माध्यम से, है कि नहीं। साथ में ये रेडियस रेडियस बराबर है, दोनों सम थी हो जाते हैं, सर्वांगसम हो जाते हैं। चलिए अब यहाँ पर भी वही चीज़ है, ठीक है। टेंजेंट पर अगर हम कोई सेंटर से अगर रेखा खींचते हैं तो यहाँ क्या होता है, नब्बे डिग्री का एंगल बनता है। क्लियर। चलिए अब आगे हम क्या बताएं, यहाँ पर ये चीज़ बताएं कि एक ही जीवा से सेम तरफ सेम साइड में क्या होता है, सेम एंगल अंतरित होता है। किधर ले लीजिए, चाहे इधर लीजिए चाहे जिधर भी लेना है, ठीक है, सेम एंगल बनेगा। क्लियर। फिर यहाँ पर भी देखिए वही हाल है, वही हाल नहीं, थोड़ा इससे अलग है। अगर यहाँ पर कोई जीवा के सापेक्ष हम चल रहे हैं, अगर यहाँ पर थीटा एंगल बन रहा है तो यहाँ पर टू थीटा बनेगा। फिर इसमें आ जाइए, इसमें क्या होगा, हम मेजर आर्क, मेजर आर्क का जो एंगल है, मेजर आर्क के द्वारा ये वाला एंगल बन रहा है, तो ये वाला एंगल जो है दोगुना होगा किससे, जो माइनर आर्क में बना है उस जीवा के द्वारा। मतलब यहाँ पर जो थीटा बना है तो यहाँ पर टू थीटा होगा। तो ये भी बता दिए, साथ में चतुर्भुज वाला भी कंसेप्ट बता दिए एकदम तुरंत, है कि नहीं, ये तो आपको समझ में आ ही गया होगा। तो चलिए, तो आज हम यहीं पर वीडियो को समाप्त करते हैं, और अगर समझ में नहीं आए तो आप कमेंट कर सकते हैं। क्लियर। कुछ कुछ थ्योरम छूट गए हैं, मैं ऐसा नहीं कर रहा हूं कि सारे थ्योरम कवर हो गए हैं, कुछ कुछ छूटे हैं जो क्वेश्चन बनाते वक्त जो है क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। बाकी बात क्वेश्चन वगैरह है, ये सब बनाइएगा तो धीरे धीरे क्लियर हो जाएगा, माइंड आपका डेवलप हो जाएगा, क्वेश्चन बनने लगेगा। चलिए इसके आगे जो वीडियो आएगा वो क्वेश्चन पर ही आधारित रहेगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही, आप मिलेंगे अगला वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।